हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम सत्यसोधक समाज और आर्य समाज के important points discuss करेंगे। सत्यसोधक समाज की स्थापना 1873 में बम्बई में ज्योतिबा फुले ने की थी। ये क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि सत्यसोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो 1873 में ज्योतिबा फुले, इन्होंने सत्यसोधक समाज की स्थापना की थी। ज्योतिबा फुले ने गुलामगिरी सार्वजनिक सत्य धर्म पुस्तक की रचना की। दो पुस्तकें थी, गुलामगिरी और सार्वजनिक सत्य धर्म, इनकी रचना ज्योतिबा फुले ने की थी। इनके कई ग्रंथ प्रकाशित हुए, जैसे कि धर्म तृतीय रत्न, इशारा, शिवाजी की जीवनी, ये ज्योतिबा फुले के द्वारा लिखे गए ग्रंथ हैं। अठारह में इन्हें लोग महात्मा कहने लगे थे। तो आपको याद रखना है, सत्यसोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फुले ने अठारह में। अब हम आर्य समाज को डिस्कस करेंगे। आर्य समाज की स्थापना की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने, ठीक है। स्वामी दयानंद सरस्वती का जो बचपन का नाम था वो था मूल शंकर। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, स्वामी दयानंद सरस्वती का बचपन का नाम क्या था? आपको कंफ्यूज नहीं होना है ब्रह्म समाज और आर्य समाज में। ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राममोहन राय ने, ठीक है। स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म 1824 में गुजरात के मोरबी नामक स्थान पर हुआ था। दंड स्वामी पूर्णानंद ने ही मूल शंकर का नाम बदलकर स्वामी दयानंद सरस्वती रखा था, ठीक है। अठारह में स्वामी दयानंद सरस्वती मथुरा में स्वामी बिरजानंद से मिले और उनसे वेदों की शिक्षा ग्रहण की। स्वामी दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो तथा भारत भारतीयों के लिए का नारा दिया। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है डायरेक्ट में कि वेदों की ओर लौटो, ये किसने, किसका कथन है? वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लौटो, ये कथन है स्वामी दयानंद सरस्वती का और उनका वाक्य है, याद रखना है, भारत भारतीयों के लिए, ये भी स्वामी दयानंद सरस्वती का नारा है। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं, वेदों की ओर लौटो और भारत भारतीयों के लिए, ये स्वामी दयानंद सरस्वती के नारे हैं, ठीक है। अठारह में झूठे धर्मों की पाखंड खंडनी पताका लहराई थी। स्वामी दयानंद ने 10 अप्रैल 1875 को बंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी, ठीक है। तो बंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी 1875 में। अठारह में गौरक्षणी सभा की स्थापना इन्होंने की थी। स्वामी दयानंद ने सत्यार्थ प्रकाश हिंदी की रचना की, जिसे आर्य समाज की बाइबल कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी, ठीक है। आर्य समाज द्वारा शुद्धि आंदोलन चलाया गया, जिसके द्वारा अन्य धर्मों से हिंदू धर्म में लाने का प्रयास किया गया। स्वामी श्रद्धानंद, मुंशी राम तथा लेखराम ने 1902 में हरिद्वार में गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना की। बेलेंटाइन सिरोल ने आर्य समाज को भारतीय अशांति का जन्मदाता कहा।
आर्य समाज का प्रचार पंजाब, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और बिहार में विशेष रूप से हुआ था, ठीक है। अब हम देख लेते हैं, एक बार दोबारा से रिपीट कर लेते हैं। जो सत्यसोधक समाज था उसकी स्थापना अठारह में ज्योतिबा फुले ने की थी। इनकी दो पुस्तकें थी, गुलामगिरी और सार्वजनिक सत्य धर्म। ग्रंथ थे इनके धर्म तृतीय रत्न, इशारा और शिवाजी की जीवनी। अब आता है आर्य समाज। आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। कब की थी? अठारह में की थी, बम्बई में की थी। जो स्वामी दयानंद सरस्वती थे उनका मूल नाम था मूल शंकर, बचपन का नाम था। जो दयानंद सरस्वती जी थे उन्होंने गौरक्षणी सभा की स्थापना की, सत्यार्थ प्रकाश नामक ग्रंथ की रचना की। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इनका नारा पूछा जाता है, वेदों की ओर लौटो और भारत भारतीयों के लिए। ये नारा भी आपको याद रखना है, ठीक है। इन्होंने शुद्धि आंदोलन चलाया, ये भी आपको याद रखना है। आर्य समाज द्वारा शुद्धि आंदोलन चलाया गया था। तो इतने पॉइंट्स आपको जरूर याद रखने हैं। अगर आपको क्वेश्चंस और पॉइंट्स अच्छे लगे हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को जरूर दबाएं, वीडियो को शेयर करना ना भूलें।